So hello everyone, welcome to my channel Ashish Shekhar vlogs. So friends, आज फ़िलहाल फिर से मैं अपने दोस्तों के साथ bodhgaya जा रहा हूँ घूमने के लिए मेनली। और bodhgaya जो है वो एक इंटरनेशनल टूरिस्ट प्लेस है और इस टाइम पे वहाँ काफ़ी सारे अदर अदर कंट्रीज़ के लोग भी आए रहते हैं, क्योंकि दिसंबर के मंथ में लास्ट में जो बौद्ध के स्पिरिचुअल हेड होते हैं जिन्हें दलाई लामा कहा जाता है, वो आए हुए रहते हैं। और जो मेन टेम्पल होता है mahabodhi temple, उसमें पूजा अर्चना होती है, तो वो कुछ दिन यहीं रहते हैं। सो फिलहाल चलते हैं हम वहाँ। सुनने में तो आ रहा है कि वो पूजा जो है वो ख़त्म हो चुका है और जो भीड़ वहाँ है वो भी कम चुका है। सो फिलहाल मैं चलता हूँ और कोशिश करूँगा कि हर एक मंदिर को मैं वहाँ का कवर कर सकूँ, हर एक फेमस चीज़ आपको दिखा सकूँ, ताकि आप भी अगर चाहें तो वहाँ के विजिट कर सकते हैं। सो चलिए सीधा मैं आपको वहाँ पहुँच कर मिलता हूँ। सो गाइस, फ़िलहाल अभी हम महाबोधि Chinese temple के पास पहुँच चुके हैं। एक बार पहले मैं आपको उसका बाहर का व्यू दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके का एंट्रेंस है इसका, महाबोधि Chinese temple का। ये देखिए, यहाँ पे चाइनीज़ लैंग्वेज में कुछ लिखा हुआ भी है, अगर आप जानते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिलहाल चलते हैं इसके अंदर। अंदर गेट से एंटर करने के बाद कुछ इस तरीके का व्यू है, ये देखिए। और यहाँ पे देखिए बुद्ध भगवान का एक स्टैचू लगा हुआ है और साइड में कुछ इस तरीके का व्यू है। और टेम्पल जो वो अंदर है। तो फिलहाल चलते हैं टेम्पल के अंदर। पहले एक बार पीछे से इधर से भी व्यू दिखाता हूँ मैं आपको। कुछ इस तरीके का व्यू है यहाँ से, देखिए यह है गेट। और ये दोनों साइड के वॉल पे जो लिखा हुआ है चाइनीज़ लैंग्वेज में, अगर आपको पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलते हैं सीढ़ियों के थ्रू मंदिर में। अभी मंदिर जो है वो इसका एंट्रेंस अंदर जाने का वो बंद हो रखा है फ़िलहाल। बाहर से मैं आपको दिखाता हूँ व्यू। ये देखिए यहाँ पे जो एक गेट है ये बंद है अभी। तो एक बार मैं आपको अंदर जो मंदिर है उसका व्यू दिखाता हूँ। काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। ये कुछ इस तरीके का व्यू है। देखिए सामने बुद्ध भगवान के 3 स्टैचू लगे हुए हैं सामने, और अभी अंदर क्लीनिंग का काम चल रहा है शायद। ये देखिए अंदर कुछ इस तरीके का व्यू है। आपको एक बार जूम करता हूँ, दिखाता हूँ। ये देखिए, फिलहाल चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट मंदिर की ओर। फिलहाल अभी मैं अपने दोस्तों के साथ what Thai temple पहुँच चुका हूँ। तो फिलहाल पहले मैं आपको वहाँ जो अंदर होने का एंट्रेंस गेट है उसका व्यू दिखाता हूँ बाहर से। उसके बाद मैं अंदर चल के मंदिर का व्यू दिखाऊंगा। काफ़ी अच्छा मंदिर बना हुआ है यहाँ पे। सो कुछ इस तरीके का इसका एंट्रेंस गेट है, ये देखिए। और यहाँ पे बोर्ड भी लिखा हुआ है what Thai Bodh Gaya. और ये मेनली थाईलैंड का टेम्पल है गाइस। ये देखिए, तो फिलहाल चलते हैं इसके अंदर। और ये देखिए सामने मंदिर काफ़ी मीन्स प्यारा है, काफ़ी अच्छे तरीके से इसे बनाया गया और काफ़ी अट्रैक्टिव है ये भी टेम्पल। और फिलहाल चलते हैं मंदिर में अंदर। काफ़ी अच्छा व्यू है यहाँ का भी। और इस मंदिर में भी अंदर जाने का जो एंट्रेंस गेट है वो भी अभी यहाँ का भी बंद है, क्योंकि हम बहुत जल्दी काफ़ी सवेरे आ चुके हैं इसलिए। तो फिलहाल ये देखिए रहा मेरे पीछे मंदिर, काफ़ी अट्रैक्टिव मंदिर है ये भी। तो एक बार मैं आपको बैक कैमरे से चारों तरफ का पहले व्यू दिखाता हूँ। और अभी सुबह सुबह का टाइम है इसलिए बहुत कम लोग हैं यहाँ पे, नहीं तो बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं इस मंदिर में भी। और ये देखिए यहाँ पिक्चर लेने के लिए बनाया गया है एक। तो फिलहाल चलते हैं थोड़ा सा और आगे। और ये देखें यहाँ पे कुछ पिक्चर्स वगैरह भी लगे हुए हैं, आप देख लीजिएगा। ये देखिए काफ़ी अच्छा मंदिर है गाइस ये।
कितना सुंदर,
ये देखिए,
काफी बेहतर। अंदर जा सकते हैं।
ये सामने बुद्ध भगवान का वो स्टैचू है और अभी ये ओपन नहीं है। तो फिलहाल यही था इसका व्यू। फ्रेंड्स फिलहाल मैं भी अपने दोस्तों के साथ karma temple पहुंच चुका हूं। उसका मैं आपको एंट्रेंस गेट दिखाता हूं। ये भी काफ़ी अच्छा टेम्पल है और काफ़ी अट्रैक्टिव टेम्पल है। मीन्स पहले आपको मैं एक बार उसका गेट दिखाता हूँ।
सो फ्रेंड्स चलते हैं यहाँ से भी वापस। ये देखिए, और फिर से मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सो फ्रेंड्स अभी फ़िलहाल हम पाल्युल नाम ड्रोलिंग मंदिर पहुँच चुके हैं। ये भी है bodhgaya में ही है और काफ़ी अच्छा है ये मंदिर। इसका एंट्रेंस मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। ये देखिए, रहा मेरे पीछे। और ये मंदिर मीन्स 10 मिनट में ही बंद होने वाला है, तो फिलहाल जल्दी से चलते हैं अंदर। अंदर का व्यू आपको एक बार दिखाता हूँ। तो फिलहाल चलते हैं अंदर।
शुरू करते हैं।
तो गाइस हम लोग एंटर कर चुके हैं अंदर।
यहाँ पे खेती हो रही है।
और ये देखिए यहाँ पे फार्मिंग भी हो रहा है। पीछे एंट्रेंस गेट है इसका, और ये मीन्स काफ़ी आगे आगे है, शायद यहाँ पे फिर काम भी चल रहा है।
इधर इधर ashish, ये दिखा,
और यहाँ पे साइड में दोनों इस साइड फार्मिंग भी हो रहा है। देखिए पीछे मेरे वहाँ पर एक भैया है वो काम भी कर रहे हैं।
देखो धान।
और देखिए इस साइड पे वो गेहूँ लग रखे हैं। और ये देखिए यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन का काम भी हो रहा है यहाँ पे, ये देखिए। अरे यार मेरे पीछे स्तूप। और ये देखिए यहाँ काफ़ी सारे लोग हैं और सामने मंदिर।
ये ब्रो क्या कहते हैं कि देहाती में जमाने में टूट गया।
टाइम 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 बताना, टाइम बताना।
It is just
और अब जो मंदिर है वो बंद होने वाला है कुछ देर में, इसलिए यहाँ से लोगों को बोला भी जा रहा है बाहर जाने के लिए।
6 मिनट बाकी है।
और ये मंदिर भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। फिलहाल मैं भी आगे जा रहा हूँ, और क्योंकि जो मंदिर का बंद होने का टाइमिंग है वो भी हो चुका है। तो मंदिर मॉर्निंग में 8 to 12 open रहता है और मीन्स 11:54 हो 55 हो चुके हैं, मीन्स 5 मिनट ही और बच गया है। थोड़ा चलते हैं जल्दी से अंदर। और सो फिलहाल अभी मैं मंदिर के बाहर पहुंच चुका हूं गेट में, तो फिलहाल चलते हैं जल्दी से अंदर क्योंकि वो बंद होने वाला है। ठीक है, काफ़ी अट्रैक्टिव है ये भी। और जो पेंटिंग यहाँ भी किया गया है वो काफ़ी अच्छा है, फाइन पेंटिंग है। और वॉल पे भी बहुत अच्छे तरीके से डिजाइनिंग किया गया है। देखिए सामने ड्रैगन का वो चेहरा है देखिए। और मेरा मंदिर का एंट्रेंस गेट ये भी काफ़ी प्यारा है। फिलहाल चलते हैं और अंदर, और अंदर काफ़ी ज़्यादा पीस है और काफ़ी अच्छा है ये भी। ये देखिए अभी सारे जगह पे आपको बुद्धा के स्टैचू दिख रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट पोजेस पे। ये देखिए सभी जगह पे है। और सामने जो है वो बुद्ध भगवान के बड़े बड़े स्टैचूज़ भी हैं और तीनों डिफरेंट स्टैचूज़ हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा दिख रहा है गाइस ये। देखिए देखिए यहाँ पे साइड में काफ़ी सारे स्लेरी के बॉटल्स भी रखे हुए हैं पानी के। और देखिए वॉल पे सारे जगह पे बुद्धा के डिफरेंट डिफरेंट पोजेज हैं, उनके स्टैचूज छोटे छोटे, और सभी पे नंबरिंग किया हुआ है। ये देखिए आप अगर देख रहे होंगे, आपको एक बार पास से दिखाता हूँ। ये देखिए सभी पे नंबरिंग कर रखे हैं लोग। ये देखिए तो चलिए चलते हैं यहाँ से बाहर, क्योंकि मंदिर जो है वो बंद होने वाला है। सो फ्रेंड्स चलते हैं यहाँ से बाहर, क्योंकि मंदिर का जो गेट है बंद कर दिया गया है, क्योंकि हम लोग यहाँ इसलिए छोड़ रहे हैं लोग। तो फिलहाल चलते हैं बाहर, क्योंकि टाइम जो है वो बंद होने का हो चुका है। और मैंने आपको दिखाई दिए, देखिए मंदिर का डिजाइनिंग काफ़ी अच्छा है, ये देखिए। और जो स्टैचू है वॉल पे, उन पे नंबरिंग भी की हुई है, इस साइड भी ऐसे ही है। सो फिलहाल चलते हैं बाहर यहाँ से। सो फिलहाल मैं भी गेट से बाहर आ चुका हूँ। मंदिर जो है वो बिल्कुल बंद होने वाला ही है, एक मिनट और बचा हुआ है अभी। एक बार फिर से मैं आपको व्यू दिखाता हूँ मंदिर का। ये देखिए कुछ इस तरीके का है। ये मंदिर का जो गेट है वो ठीक 12 बजे बंद कर दिया गया है और हम लोग बिल्कुल ही करेक्ट टाइम पे पहुँचे थे। और मंदिर का व्यू काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन का काम चल ही रहा है, ठीक है। और ये शायद रेसिडेंस एरिया है यहाँ का, इस मंदिर का। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी जहाँ जिस मंदिर में हम आए हैं वहाँ से 80 फीट वाले जो बुद्ध भगवान थे वो भी दिख रहे हैं यहाँ से, ये देखिए। और मंदिर का डिज़ाइन बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके का है मीन्स, और काफ़ी अच्छा है, ये देखिए। और साइड का व्यू कुछ इस तरीके का इसका। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक स्टैचू है। सो फिलहाल चलते हैं इस मंदिर से बाहर, एक और मंदिर है वहाँ चलते हैं। सो गाइस ये देखिए सामने मैं अभी पहुँच चुका हूँ भूटानीज टेम्पल में। और ये भी मंदिर काफ़ी अच्छा है, बट जो अंदर जाने के लिए एंट्री है वो बंद हो चुका है। तो फिलहाल मैं अभी गेट पे से ही आपको ये व्यू दिखा रहा हूँ। ये भी काफ़ी अच्छा टेम्पल है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। और यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है गाइस हम लोग के साथ। यहाँ पे जो अदर कंट्री के लोग हैं या अदर साइड से आए हुए उनको पैसे लेकर एंट्री दिया जा रहा है, बट हमें एंट्री नहीं मिल रही है। और ये भी काफ़ी अच्छा मंदिर है, ये देखिए। और देखिए फ्रेंड्स, अभी हम तीनों दोस्त यहाँ पे अपने को मंदिर के गेट के बाहर खड़े हैं, बंद है। देखिए मंदिर का नाम यहाँ लिखा हुआ है यहाँ पे इस साइड पे, ये देखिए। और ये देखिए मंदिर है सामने। तो चलिए फिलहाल यहाँ से भी चलते हैं, अंदर तो जा नहीं पाया। और यहाँ पे सारे मंदिर का जो टाइमिंग है वो है, किसी मंदिर का वो 5 AM to 12 और किसी किसी का 7 to 12, इसलिए वो जो टाइमिंग है वो हो चुका है। इसलिए सारे मंदिर अभी बंद है, 2 घंटे के लिए बीच में बंद रहता है और फिर 2 से 6 या जो भी जिसका जिसका टाइमिंग अलग अलग वो सारे उस टाइम पे खुले रहते हैं। सो फिलहाल चलते हैं यहाँ से वापस। सो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। तो गाइस फिलहाल अभी हम लोग हैंडीक्राफ्ट फेयर में पहुंच चुके हैं। सो फिलहाल अंदर चलता हूं और अंदर का व्यू आपको दिखाता हूं, काफ़ी अच्छा है और काफ़ी सारे लोग यहाँ पे शॉपिंग भी कर रहे हैं। सो आप व्यू एंजॉय करें। तो देखिए गाइस यहाँ पे ये रहा एंट्रेंस इसका, और यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टॉल्स पे वो शॉपिंग कर रहे हैं। मैं एक साइड से दिखाना स्टार्ट करता हूँ आपको, ये देखिए।
सो फ्रेंड्स, I hope ये video आपको पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।